आज हम आपको ले चल रहे हैं इंडिया के टी रिच हिल स्टेशन मुननार और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हमारे इस वीडियो में दी गई इंफिमेशन के अलावा भी अगर आपका कोई और टावल क्वेशन है तो कमेंट करके हमसे जरूर पूछे आपका रिपलाई भी जरूर आपको मिलेगा आईए जानते हैं कि आखिर मुननार पहुंचे कैसे अगर आप फ्लाइट से जाएंगे तो नियरेस्ट एपोर्ट इस इन कोची जहां से मुननार 110 किलोमीटर है अगर आप ट्रेन से जाना चाहते हैं तो यहां से नियरेस रेलवे स्टेशन अलूवा है अलूवा स्टेशन से बाहर निकलते ही आपको मुननार की डायरेक्ट बस मिल जाएगी लेकिन अगर आपको अलूवा की डायरेक्ट ट्रेन नहीं मिलती है तो आप मदुरें या फिर अरनाकुलम के थ्रू भी आ सकते हैं इफ यू आर रोड ट्रिप लवर और अपनी वेहिकल से जाना चाते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि बीच बीच में थोड़े खराब पैचेस को अगर छोड़ दें तो रोड कंडिशन आवरिज कहेंगे और अगर आप बस से जाना चाते हैं तो आपको साउथ इंडिया की अल्मोस्ट हर मेजर सिटी से ओवरनाइट बसे इजली मिल जाएंगी ट्रावल लवर्ड के लिए कम्यूनिटी टैब में हमारा लास्ट क्वेस्टिन था अगर आपको इसका सही आंसर पता है तो जल्दी से कमेंट करके हमें बताइए इसका सही जवाब हम आपको इस वीडियो के एंड में देंगे So moving forward, let's see कि मुनार में घूमने और करने को क्या-क्या है मुनार की लाइफ लाइफ लाइन है यहां की beautiful mountains और उसमें located tea gardens आपकी ease के लिए मैंने यहां की best places को map पे mark कर दिया है जिसका आप snapshot ले सकते हैं आप top station जा सकते हैं जो कि मुनार का highest point है यहां का panoramic view is amazing, do click some pics here यहां से कुछ ही दूर पर situated है eco point next आप जा सकते हैं यहां का famous अटुकल waterfall it's very beautiful पर यहां पे नहाना allowed नहीं है लेकिन अगर आपको पानी में जाना और adventure sports करना पसंद है तो आप माटू पेटी डाम जा सकते हैं जहां पे आपको various water sports मिलेंगे इसके बाद आप यहां के famous rose garden जा सकते हैं जिसकी entry fees 50 rupees है अगर आपको flowers पसंद हैं तो it's a must visit place finally peaceful और photographic place तो जाना बनता है जहां पर धेर सारी pics ली जा सके हैं और इसके लिए आप कुंडला डैम जा सकते हैं आईए next जानते हैं यहां पे available food options के बारे में वैसे तो यहां पे आपको खाने पीने की बहुत सारी चीज़े मिल जाएंगी लेकिन अब आप South India में आए हैं तो यहां का इडली, डोसा, सांबर, चटनी and chocolate tea जरूर ट्राइ करिएगा और यह सब आपको बहुत ही reasonable rates में मिल जाएगा अगर आप मुनार ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो आप किसी भी मन्त में मुनार विजिट कर सकते हैं except monsoons क्योंकि monsoons में कभी-कभी बहुत जादा बारिश हो जाती है जिसकी वज़ा से roads काफी slippery हो जाती है where to stay की बात करें तो best होगा कि आप city center से दूर रुकें क्योंकि असली मजा तो city के shore से दूर मुनार की green beautiful hills में रहने का ही है मैं जहां रुकी थी उसका link description में दे दिया है it was a good budget resort next रमाते है अपने वीडियो के सबसे important point बज़ट पे local side seeing में खर्च की बात करें तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि आपको self drive car या two wheeler नहीं मिलेंगे तो आप hotel से taxi book करवा सकते हैं rates are almost fixed इसमें आपको approximately 3000 रुपीज खर्च होंगे food बहुत costly नहीं है और छे से 700 रुपे पर डे उसमें खर्च होंगे hotels यहां पर आपको हर range में मिल जाएंगे एक decent अच्छा hotel आपको 2000 रुपे में बहुत आराम से मिल जाएगा आने जाने का depend करता है कि आप कहां से आ रहे हैं और आपकी mode of travel पर तो एक बार आप मुनात पहुँच गए आपकी weekend trip लगभग 6-7000 में हो जाने जाएगे अब बारी है travel quiz के question के सही answer की kochi is also known as queen of the Arabian sea so congrats जिनका जिनका आंसर सही हुआ है viewers करपे आद ध्यान दें travel fund repeat को subscribe करें और bell icon दबाएं जिससे आप channel की कोई भी video मिस ना करें